नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से लौटे हैं बिग बॉस 12 की लेटेस्ट अपडेट लेकर। बिग बॉस के फैंस को अब एक एक ही बात का इंतजार है कि कौन बनेगा शो का विजेता और कब होगा इस विनर का ऐलान। हम आपको बता दें कि बिग बॉस 12 के फिनाले की तारीख सामने आ गई है, क्योंकि जैसे जैसे दिन घट रहे हैं वैसे वैसे शो का रोमांच भी बढ़ता जा रहा है। शो में अब सात ही सदस्य बचे हैं, जिसमें रोमिल, सुरभि, दीपक, दीपिका, somikhan, केवी और sreesanth का नाम शामिल है। बिग बॉस की शुरुआत 16 सितंबर को हुई थी। इसके चलते शो अब चौदहवें हफ्ते में एंट्री कर चुका है। ऐसे में घर का पासा भी बुरी तरह पलट चुका है। कोई किसी का दोस्त नहीं है और ना ही कोई किसी का साथ देने को तैयार है और सबके सब मतलबी बनकर सिर्फ और सिर्फ अपने लिए ही खेल रहे हैं, क्योंकि बिग बॉस में sreesanth दीपिका, रोमिल सुरभि का भाई बहन और केवी और दीपक का भाई भाई का रिश्ता अब दुश्मनी में बदल गया है। इसका ताजा उदाहरण है घर में चल रहे मॉल टास्क में चल रहे आरोपों की बौछार। दरअसल इस टास्क में फिनाले में जाने के लिए तीन दावेदार दीपक, दीपिका और सुरभि को भी सभी घरवाले जमकर खरी कोटी सुना रहे हैं और बता रहे हैं कि वो क्यों बिग बॉस के विनर बनने लायक नहीं हैं। ऐसे में घर वालों ने दीपक को खूब धोया और उन्हें लड़ाकू और डबल फेस सदस्य बताया। वहीं ऐसे में सुरभि को फेक तो दीपिका को हर टास्क में कमजोर परफॉर्म बताया है। इसके बाद शो के फिनाले में surbhirana जगह बनाने में कामयाब साबित हुई हैं। इस टास्क के बाद अब sreesanth केक लेकर कैमरे के सामने अपनी वाइफ को संदेश दे रहे थे कि इस दौरान दीपक और रोमिल ने उनकी चुटकी ली और दीपक ने कहा कि वह घर में भी और बहुत सारे लोगों का हर एक दिन बर्थडे बनाते रहते हैं और हमेशा की तरह दीपक और रोमिल ने मिलकर sreesanth का मजाक उड़ाया। अगर हम बात करें बिग बॉस 12 के सदस्यों के बारे में तो हर कोई बढ़ चढ़कर हर एक टास्क को पूरा कर रहा है। हर कोई चाहता है कि वो फिनाले तक पहुंचे और बिग बॉस 12 की ट्रॉफी जीते, लेकिन उस चीज में सिर्फ एक ही इंसान कामयाब होने वाला है। हर कोई शो का विनर नहीं हो सकता है। और अब चौदहवां हफ्ता भी ऑलमोस्ट स्टार्ट हो चुका है, तो देखा जाएगा कि आखिरकार जब फिनाले में जब टॉप थ्री कंटेस्टेंट के नाम शामिल होंगे तो वो टॉप तीन कौन-कौन होंगे, ये चीज जानना बहुत ही ज्यादा दिलचस्प हो सकता है। अगर हम बात करें sreesanth की या फिर दीपिका की, हमने जितनी भी रिसर्च की है बिग बॉस के ऊपर या फिर सोशल मीडिया पर हमने जितने भी कमेंट्स देखे हैं, उससे यही साबित होता है कि sreesanth जो है वो फिनाले में जा, जा सकते हैं और उनके साथ उनकी बहन dipikakakkar का नाम भी शामिल हुआ है। हमारी रिपोर्ट्स के मुताबिक sreesanth और दीपिका फिनाले में भागीदार हो सकते हैं। तो देखा जाएगा आखिरकार जो ट्रॉफी होगी बिग बॉस 12 की, वो किसके हाथ लगती है। तो मैं जल्दी लौटूंगी बिग बॉस 12 की लेटेस्ट न्यूज के साथ और बहुत सारे ट्विस्ट के साथ। Thank you so much, keep watching Todez for more news. Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसके साथ साथ Todez की ऐप को जरूर डाउनलोड करें और आप हमारे सारे शोज और प्रोग्राम्स यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं। धन्यवाद।